हेलो गाइस, नमस्कार, केम छो। आज हम बात करेंगे mobile photography tips and tricks part two पे। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो आई बटन पे क्लिक करके आप पार्ट वन देख सकते हैं। पार्ट वन देखना जरूरी है। ये पार्ट टू देखने के लिए पार्ट वन देखेंगे, बाद में ही समझ में आए। आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सो गाइस, हम नेक्स्ट टॉपिक के बारे में बात करते हैं, फोकस।
सब्जेक्ट पे प्रॉपर हमारा फोकस होना चाहिए, वो बहुत ही ज़रूरी है। अगर हमारा फोकस सब्जेक्ट पे क्लियर नहीं रहता है परफेक्ट, तो उससे हमारा पिक्चर क्लियर नहीं आएगा, उससे हमारा सब्जेक्ट है वो थोड़ा ब्लरी आता है या थोड़ा डल आता है। उसके लिए फोकस बहुत ही ज़रूरी है। सो गाइस, हम टॉपिक नंबर सिक्स के बारे में बात करते हैं, rule of third. Rule of third ये एक टेक्निकल वर्ड है। हम सिंपल लैंग्वेज में फ्रेम, सिंपल लैंग्वेज में हम बात करेंगे फ्रेम कैसे रखना है। सो गाइस, हमारा जो सब्जेक्ट है अगर राइट साइड टर्न होके खड़ा है तो उसका स्पेस लेफ्ट साइड रहना चाहिए। अगर वो लेफ्ट साइड खड़ा है तो उसका स्पेस राइट साइड होना चाहिए, क्योंकि अगर राइट साइड है उसके ऑपोजिट साइड हम स्पेस रखेंगे तो फ्रेमिंग पूरा बुरा लगता है। rule of third ये दिखाना चाहता है कि आपको स्पेस कहाँ रखना है और फ्रेमिंग कैसी लेनी चाहिए। सो गाइस, हम नेक्स्ट टॉपिक पे बात करते हैं, topic number seven, lighting. Lighting जो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। हमारे कैमरा, अब हम कोई भी मोबाइल में फ़ोटो क्लिक करें या किसी भी कैमरा में भी क्लिक करते हैं तो हमको लाइटिंग प्रॉपर होनी चाहिए। लाइटिंग से पिक्चर बढ़िया आ सकती है। Mobile Photography के लिए नेचुरल लाइट ही, अवेलेबल लाइट ही प्रॉपर और बेस्ट है। उसके लिए हमको सनलाइट यूज़ करना है। सनलाइट को कैसे यूज़ करेंगे Mobile Photography में वो देखना है। सो गाइस, सनलाइट जो नेचुरल लाइट है वो कैसे यूज़ करेंगे। मोबाइल कैमरा हमारा जो भी एंगल है उसके ऑपोजिट साइड में सब्जेक्ट रहेगा और सब्जेक्ट के सामने सनलाइट होना चाहिए। मतलब कि जहाँ पे सनलाइट है उसके सामने सब्जेक्ट होना चाहिए, वो प्रॉपर लाइट मिलेगा। कभी-कभी हम क्या मिस्टेक करते हैं कि सनलाइट की जहाँ भी सनलाइट है वहाँ वहीं हम सब्जेक्ट को रखते हैं। उससे क्या होता है कि बैक साइड लाइट गिरती है और सब्जेक्ट पे लाइट प्रॉपर नहीं आती है, तो हमारा पिक्चर सील आउट हो जाता है, हमारा पिक्चर प्रॉपर नहीं आता। तो लाइटिंग के लिए सनलाइट के सामने ही सब्जेक्ट को रखें। सो गाइज, हम नेक्स्ट टॉपिक के बारे में बात करें, फोरग्राउंड बैकग्राउंड। क्या है फोरग्राउंड, क्या है बैकग्राउंड। जो भी हमारा सब्जेक्ट है उसके आगे का जो पोर्शन है वो पूरा फोरग्राउंड है, उसके पीछे का जो पोर्शन है वो पूरा बैकग्राउंड है। हमको क्रिएटिव पिक्चर निकालने के लिए कहीं कहीं बार हमारा जो पत्ता रहता है या कुछ भी आप सब्जेक्ट का सब्जेक्ट के आगे फोरग्राउंड रख के फ्रेम में क्लिक कर सकते हो, उससे पिक्चर क्रिएटिव और यूनिक और जो प्रोफेशनलिज्म है वो निकल के आएगा। आपको क्रिएटिव पिक्चर के लिए फोरग्राउंड और बैकग्राउंड को सेट करना है। बैकग्राउंड भी कैसी फ्रेम रखे, क्या रखे वो भी देखना है।
और हमारा नेक्स्ट वीडियो आने वाला है mobile photography editing. Mobile photography हम कैसे एडिट करते हैं प्रोफेशनली। सो गाइस, अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो या कोई भी क्वेश्चन हो Mobile Photography रिलेटेड तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हो। सो गाइस, आज का टॉपिक कैसा रहा वो आप हमें कमेंट में बता सकते हो। हमारा वीडियो कैसा लगा, अगर हमारी इन्फॉर्मेशन आपको यूज़फुल होती है और आपको अच्छी लगी तो आप लाइक ज़रूर कर सकते हो। और आगे भी ऐसे बहुत सारे अच्छे अच्छे वीडियो और बहुत ज़्यादा नॉलेज देखने के लिए ये यूट्यूब चैनल हमारी सब्सक्राइब कर सकते हो। Thank you so much. Thank you for watching our YouTube channel.